Good morning students class tenth विषय गणित और प्रश्नावली अपने शुरू कर रहे हैं बारहवीं वृत्त के बारे में। तो वृत्त के बारे की जो प्रश्नावली है उसको शुरू करने से पहले अपनी जो बेसिक जानकारी है इसकी, उसको प्राप्त करेंगे तो उसके बारे में जानते हैं। कुछ बातें आप जानते होंगे तो कुछ आपके लिए नहीं होगी तो अपने सारी ही चीज़ों का रिवीजन पहले करेंगे और फिर ही अपनी प्रश्नावली शुरू करेंगे। तो सबसे पहले वृत्त कहते किसे हैं? वृत्त कहते किसे हैं? तो वृत्त किसे कहते हैं? किसी निश्चित बिंदु से। किसी निश्चित बिंदु से कोई फिक्स दूरी लेकर और उस दूरी के चारों तरफ़ एक चक्कर पूरा करना, उस बिंदु के चारों तरफ़ उतनी ही दूरी रखते हुए एक चक्कर पूरा करना और वापस उसी स्थान पर पहुँचना क्या कहलाता है? वृत्त कहलाता है। क्या कहलाता है? वृत्त। और ये निश्चित जो बिंदु होता है, ये क्या कहलाता है? इसका केंद्र कहलाता है। ये निश्चित बिंदु केंद्र कहलाता है और इस निश्चित जो दूरी होती है, जितनी दूरी अपने और इसे निश्चित दूरी को क्या कहते हैं? जिस दूरी को लेकर एक चक्कर पूरा गया, इस दूरी को क्या कहते हैं? त्रिज्या कहते हैं। इस दूरी को त्रिज्या कहते हैं। और ये चारों तरफ़ जो चक्कर लगाते हैं, ये दूरी, चारों तरफ़ की दूरी ये क्या कहलाती है? परिधि। बाहर का जो एक चक्कर है इसका, ये क्या कहलाती है? परिधि कहलाती है। इसके बाद देखो अपने जानते हैं कि जो परिधि है, अपने परिधि से बात पहले व्यास की बात करें तो व्यास क्या होता है? त्रिज्या का दुगुना। व्यास क्या होता है? त्रिज्या का दुगुना, यानी कि दो गुना त्रिज्या क्या होता है? किसी भी वृत्त का व्यास कहलाता है। उसके बाद देखो जीवा की बात करें अपने, कि जीवा क्या है? तो जीवा किसी भी वृत्त में परिधि पर कोई भी दो बिंदु लेकर उन दो बिंदुओं को मिलाने वाला रेखाखंड उसका क्या कहलाती है? जीवा कहलाती है। कहीं भी दो बिंदु ले लो और उन दो बिंदुओं को जो मिलाने वाला रेखाखंड होगा किसी भी प्रकार, कितने भी आप ले सकते हो, तो ये सारी क्या है? जीवा कहलाती है। और वृत्त की जीवाएँ क्या होती है? अनंत होती है। वृत्त की जीवाएँ अनंत होती है। और इसी प्रकार जो वृत्त की त्रिज्याएँ हैं वो भी कितनी होती है? अनंत होती है। क्योंकि ये आपके पास देखो सर्कल है, ये आपका बिंदु है, चाहे इस तरफ़ खींच लो, चाहे इस तरफ़, चाहे इस तरफ़, इस तरफ़, इस तरफ़, कैसे भी खींच लो, तो इसकी जो त्रिज्याएँ हैं वो भी कितनी होती है? अनंत होती है। और जीवाएँ भी कितनी होती है? अनंत होती है। उसके बाद एक बात और कि जो वृत्त है वो किसी भी तल में स्थित हो, जिस भी तल में स्थित होता है, जैसे ये आपके पास सर्कल है, ये जिस भी तल के ऊपर बनता है उसे क्या कहते हैं, उसको ये क्या करता है, तीन भागों में विभाजित कर देता है। तीन भागों में कैसे? एक तो इसके बाहर का भाग, एक इसके अंदर का भाग और एक इसके ऊपर।
जिस पर ये खुद बनता है, जो रेखा अपने पेन के द्वारा, पेंसिल के द्वारा खींचते हैं तो ये भी क्या है, इसका एक भाग है। तो इसे कितने भागों में उस तल को ये विभाजित कर देता है, जिस भी तल में स्थित होता है, यह उसको तीन भागों में विभाजित कर देता है। इसके बाद देखो, अपने बात करें बहिर्भाग की और अंतर्भाग की तो इस सर्कल के ये बाहर का जो सारा भाग है, ये तो क्या कहलाता है, बहिर्भाग कहलाता है। बाहर का भाग क्या कहलाता है, बहिर्भाग। और ये अंदर का भाग क्या कहलाता है, अंतर्भाग। अंदर का भाग क्या कहलाता है, अंतर्भाग। बाहर का बहिर्भाग और अंदर का अंतर्भाग। अपने बात करें, जैसे अपने पास ये सर्कल है कि ये बिंदु ओ है, ये कौन से भाग में स्थित है, ये है अंत्य भाग में स्थित है। और इधर बाहर कहीं भी अपने कोई बिंदु पी लिख दें तो ये कौन से भाग में स्थित है, यह है बहिर्भाग में स्थित है। तो उसके बाद अपने बात करते हैं इसके अलावा जीवाओं की। जीवा की बात और करें कि ये जीवा है, यहाँ से ये जीवा है, ये जीवा है, ये जीवा है। इसी प्रकार ये वृत्त का केंद्र है। तो ये जो आर पार वृत्त के केंद्र से गुजरने वाली और परिधि के दोनों तरफ़ जो मिलती है, ये क्या है, परिधि के दोनों तरफ़ मिल रही है, दो बिंदुओं पर मिल रही है, तो ये क्या है, जीवा भी है। और केंद्र से इस तक की दूरी, परिधि तक की दूरी क्या कहलाती है, त्रिज्या कहलाती है। और त्रिज्या का दुगना क्या होता है, व्यास होता है। मतलब आप इस बात को ऐसे समझोगे कि कोई भी जीवा जो वृत्त के केंद्र से गुजरती है वह वृत्त का व्यास भी होती है। जो वृत्त के केंद्र से गुजरती है वो हर जीवा त्रिज्या की दुगनी होगी और वही क्या होगी, वृत्त का व्यास भी होगी। वही क्या होगी, वृत्त का व्यास भी होगी। इसके बाद अपने चाप की बात करें तो इसकी परिधि पर कहीं भी अपने चाप काट सकते हैं वृत्त की परिधि पर। तो वृत्त की परिधि पर जैसे ये चाप काटा है तो ये अब हर चाप इसको दो भागों में विभाजित करता है, एक चाप एक ये हो गया, एक ये हो गया। तो ये वाला चाप तो क्या कहलाएगा, लघु चाप, और ये वाला चाप क्या कहलाएगा, दीर्घ चाप कहलाएगा। ये क्या कहलाएगा, दीर्घ चाप कहलाएगा। और जीवा की एक बात रहेगी कि जो वृत्त की सबसे बड़ी जीवा होती है वो कौन सी होती है, व्यास ही होती है। इसको आप ध्यान से देखोगे इस बात को समझने के लिए कि ये आपके पास सर्कल है, ठीक है, और ये केंद्र है। अब यहाँ से जैसे शुरू करते हैं तो ये दूरी आपको कैसी लग रही है, छोटी, ये थोड़ी सी बड़ी, ये उससे बड़ी, ये उससे बड़ी, ये उससे बड़ी, ये उससे बड़ी, फिर ऐसे करते करते चलते हैं। तो सबसे बड़ी जो होती है ना वो केंद्र से ही गुजरती है। सबसे बड़ी जो जीवा होती है केंद्र से गुजरती है। इसके बाद ये वापिस क्या होने लग जाती है, घटने लग जाती है, वापिस घटने लग जाती है। तो सबसे बड़ी जो होती है वो कौन सी होती है, केंद्र से गुजरने वाली जीवा ही होती है। और जो केंद्र से गुजरती है वही वृत्त का क्या होती है, व्यास होती है। और जीवाएँ कितनी होती है? अनंत होती है। केंद्र कितना होता है? एक होता है। त्रिज्याएँ भी कितनी होती है? अनंत होती है। तो इस प्रकार आपका ये जो चैप्टर है बारह पॉइंट एक, उससे पहले की जो बेसिक जानकारी है, ये पूरी हुई और बारह पॉइंट एक है जो अपने अगली वीडियो में करेंगे। धन्यवाद।